हेलो प्रेंट्स वेलकम बेक टू मेगनी पिसंट ग्यान तो दोस्तो लेड मी नोट 9 प्रो जो की बजट कैटिगरी का एक किलर स्मार्टपॉन बनने वाला है जिसके अंदर आपको मिलेगा 108 मेगा पिक्सल का क्वार्ड कैमरा सेट अप क्वालकॉम शनब ड्रेगन 765G का एसोसी और ड्वेल सेल्पी कैमराज तो चली दोस्तो बात कर लेते हैं रेड मी नोट 9 प्रो स्मार्टपॉन के बारे में क्या कुछ फीचर मिलेंगे आपको इस पोन में तो दोस्तो वीडियो काफी जदा इंटरेस्टिंग होने वाली है तो वीडियो को एंड तक देखते रहे हैं तो चली दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी डिस्प्ले के बारे में तो इसके अंदर आपको 6.5 इंच की Full HD प्लस एक IPS LCD डिस्प्ले पेनल देखने को मिलने वाला है जो कि दोस्तो डुएल पंचॉल कट आउट के साथ आएगा जी हाँ दोस्तो इसके अंदर आपको डुएल से आप ड्रेगन 765G का SOC देखने को मिलने वाला है जो कि दोस्तो काफ़ी पॉवर्फुल चिपसेट है जो कि इससे पहले रेडिमी के 30 स्मार्टपॉन में देखने को मिल चुका है यानि कि इसमें आप कोई भी हाई लेवल के गेमिंग या पिर PUBG वरा खेलते हो तो इसके अगर बात की जाए इसके केमरास की बारे में तो इसकेंदर आपको रियर साड में क्वार्ड केमरा सेट अप देखने को मिलेगा जिसका प्राइमरी संसर होगा 108 मेगापिक्सल का जिसमें सोनी का IMX686 का संसर यूज किया गया है और इसी के साथ आपको 12 मेगापिक्सल का एक इसकेंदर आपको सेलफी के लिए ड्यूज केमरास देखने को मिलेंगे जहां पर 20 मेगापिक्सल का में सेंसर एंड 8 मेगापिक्सल का एक एल्ट्रावार्ड एंगल लेंस देखने को मिल सकता है और वहीं पर अगर बात की जाए इसकी बैंटरी के बारे में तो इसके अंद आपको टाइप सी पोर्ट एंड पेशन लोग जैसे फीचर भी मिलने वाले हैं तो चली दोस्तो अब बात कर लिटेंस की प्राइज और लॉंच रेट के बारे में तो दोस्तो इसकी बेस ब्रेंट यानि की 6GB, 64GB की प्राइज होने वाली इंडिया के अंदर 17-18,000 तो दोस्तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक के यार